Hello everyone, welcome to Vindhya Ayurveda classes. आज हम एक बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक पढ़ने वाले हैं जो है श्वेत प्रदर, ठीक है, जो एक बहुत कॉमन समस्या है फीमेल्स की, that is white discharge per vagina. तो देखिए इसका वर्णन कहाँ मिलता है, तो बृहत्रयी में तो इसका कोई रेफरेंस नहीं दिया गया है ना, मतलब कि चरक संहिता, सुश्रुत संहिता और वाग्भट संहिता, that is अष्टांग हृदय और अष्टांग संग्रह में कोई भी वर्णन श्वेत प्रदर का नहीं आया है। श्वेत वर्ण के योनिगत स्राव के लिए श्वेत प्रदर का प्रयोग शार्ङ्गधर संहिता, भाव प्रकाश व योग रत्नाकर में हुआ है, ठीक है। फिर देखिए चरक संहिता के टीकाकार चक्रपाणि जी ने अपनी टीका में पांडु प्रदर शब्द का प्रयोग श्वेत प्रदर के लिए किया है। फिर क्या बोल रहे हैं वो, अष्टांग संहिता के टीकाकार इंदु ने अपनी टीका में शुक्ल असरगदर शब्द का प्रयोग श्वेत प्रदर के लिए किया है। महर्षि काश्यप ने इसे जात सूत्रा नाम दिया है, ठीक है। So in all these references it's not explained as a separate disease but as a symptom of underlying pathology. मतलब बृहत्रयी में तो कहीं वर्णन नहीं है और जहाँ जहाँ वर्णन आया है वो हमने यहाँ पर देख लिया और एक सिम्टम के फॉर्म में इसे बताया गया है दूसरी संहिताओं में, ना कि एक डिसीज के रूप में। क्लियर। अब देखिए श्वेत प्रदर इज अ सिम्टम, ठीक है, विच इज प्रेजेंट इन, ठीक है, एक सिम्टम के तौर पर बताया गया है। तो बहुत सारे ऐसे योनि व्यापद है, कुछ ऐसे डिसीजेस है जहाँ पर श्वेत प्रदर एक सिम्टम के फॉर्म में मिलता है, वो हम देखते हैं। तो देखिए सबसे पहले श्लेष्मज या कफज योनि व्यापद में तो क्या बोल रहे हैं वो, yellowish whitish thick mucoid discharge associated with severe itching, ठीक है, ये हमें कफज योनि व्यापद में लक्षण दिखते हैं। देखिए सुश्रुत उत्तर तंत्र में भी श्लेष्मज योनि व्यापद का लक्षण क्या कहा गया है, पिच्छला योनि, कंडुयुक्ता, अति शीतला है ना, म्यूकोइड डिस्चार्ज मिलेगा हमें, कंडुयुक्त है ना, मतलब बहुत ज्यादा इचिंग होगी। फिर चरक चिकित्सा में भी क्या कहा गया है, कफज योनि व्यापद में पांडु है ना, सफेद कलर का पिश्चल आर्तवाहिनी है ना, पांडु पिश्चल आर्त स्राव मिलेगा। तो ये श्वेत प्रदर एक लक्षण की तरह वहां पर मिलता है। देन उपप्लुता योनि व्यापद में whitish mucoid vaginal discharge with pricking pain in vagina, ठीक है, चरक चिकित्सा में इसका श्लोक भी आया है, पांडु श्वेत वर्ण का स्राव, सतोद है ना, प्रिकिंग सेंसेशन, सुई चुभने जैसे वहां पे लगेगा, ऐसा स्राव मिलेगा। श्वेत स्त्रवती वा कफम, ठीक है, तो ये उपप्लुता योनि व्यापद में आया है। फिर सन्निपातज योनि व्यापद में white slimy discharge along with burning sensation and pain, ठीक है, चरक चिकित्सा में श्लोक भी आया है सन्निपातज योनि व्यापद का, उसमें भी बोला गया है, देखिए दाशूलार्ता है ना, बर्निंग सेंसेशन के साथ श्वेत पिस्चल वाहिनी है ना, कैसा स्राव मिलेगा, वाइटिश डिस्चार्ज। तो सन्निपातज योनि व्यापद में भी आया ये, ठीक है। फिर देखिए कर्णिनी योनि व्यापद में क्या बोला है, white discharge associated with oedematous cervix and cervical erosion. श्लेष्मलिंग मतलब कि वाइटिश डिस्चार्ज मिलता है ना कर्णिनी योनि व्यापद में भी, सुश्रुत उत्तर तंत्र में आया है ये श्लोक। फिर अचरणा व विप्लुता है ना, और अतिचरणा योनि व्यापद में, तो whitish discharge with severe itching due to unhygienic condition, ठीक है। योन्याम अधावनार्थ ना, योनि को अच्छे से धोते नहीं है ना, अच्छे से हाइजीन मेंटेन नहीं करते, उसके कारण मिलता है डिस्चार्ज, और कंडू भी होता है वहां पे, है ना, चरक चिकित्सा में आया है, ठीक है। तो ये कुछ ऐसे योनि व्यापद है जहां पर वाइट डिस्चार्ज या श्वेत प्रदर जो एक लक्षण के रूप में मिलता है। फिर देखिए रक्त गुल्म में क्या बोला है, फाउल स्मेलिंग म्यूकोपुरुलेंट डिस्चार्ज वहां पे मिलता है associated with amenorrhoea and uterine growth. तो, तो रक्तज गुल्म में भी ये डिस्चार्ज देखने को मिलता है ना। देन योनि अर्श, reddish white discharge, okay, with with fetid smell and on examination reveals presence of yoni arsh and polypoidal growth, ठीक है। योनि अर्श के अंदर भी हमको श्वेत प्रदर ये एक सिम्टम के रूप में मिलेगा, ठीक है। अब हम देखते हैं निदान, मतलब क्या क्या कारण होते हैं श्वेत प्रदर होने के। So see excessive coitus, then frequent abortions, then sedentary lifestyle है ना, and improper dietary habits during periods and ovulatory time. तो प्री मेंस्ट्रुअल टाइम पे या ओव्यूलेशन के टाइम पे भी देखने को मिलता है। Then not maintaining vaginal hygiene, ठीक है, यदि अच्छे से वेजाइनल हाइजीन मेंटेन नहीं करते हैं, है ना, तो देखने को मिलेगा। ओरल सेक्स जो बहुत ज़्यादा करता है, एक्सेसिव फास्टिंग के दौरान मिल सकता है। स्ट्रेसफुल मॉडर्न लाइफस्टाइल, ठीक है, स्ट्रेस भी एक कारण होता है किसका, श्वेत प्रदर का। अदर कॉजेज में हार्मोनल डिस्टर्बेंस में, है ना, इनडाइजेशन, कॉन्स्टिपेशन, देन जिसको एनीमिया है या जो डायबिटीज से पीड़ित है, लोकल इंजरी और पुअर इम्यूनिटी, ये सारे भी क्या होते हैं, वाइट डिस्चार्ज के श्वेत प्रदर के कॉजेज होते हैं। क्लियर। अब हम देखते हैं संप्राप्ति, ठीक है, इटियोपैथोजेनेसिस। तो निदान सेवन, कौन सा निदान सेवन? मेनली अभिसंधि आहार जिससे कफ दूषित होगा और रुक्ष आहार जिससे वात दूषित होगा। तो इन सब कारणों से क्या होगा, there is vitiation of kapha and वात दोष, है ना, कफ और वात दोष प्रकोपित हो जाएंगे, जिसके कारण क्या होगा, जठराग्नि मंद हो जाएगी एंड आम का फॉर्मेशन होगा। क्लियर। अब ये जो आम होगा दिस गेट्स अक्यूमुलेटेड इन आमाशय, और आमाशय में रस धातु को भी ये क्या कर देंगे, दूषित कर देंगे। दिस विटिएटेड रस धातु circulates to the whole body through रस वह स्रोतस, ठीक है। अब रस धातु रस वह स्रोतस के थ्रू हमारी बॉडी में सर्कुलेट करती है, है ना। अब ये रस दूषित हो गया है तो due to this what happens, रस वह स्रोतो दुष्टि। और आर्तव क्या है, आर्तव इज उपधातु ऑफ रस, ठीक है। तो जब रस धातु दूषित हो गई है तो जो उसका उपधातु है आर्तव, वो भी क्या हो जाएगी, दूषित हो जाएगी ना, मतलब आर्तव स्रोतस भी दूषित हो जाएंगे और इस तरह से श्वेत प्रदर जो है उसकी उत्पत्ति होगी, ठीक है।
अब हम देखते हैं संप्राप्ति घटक। तो कौन कौन से दोष इसमें प्रकोपित होते हैं? कफ दोष और वात दोष, ठीक है। दूष्य है इसमें रस धातु, स्रोतो दुष्टि, रसव स्रोतस और आर्तव स्रोतस, ठीक है। अब हम देखते हैं श्वेत प्रदर में हमें क्या क्या लक्षण मिलेंगे। So see white vaginal discharge that is thick and sticky, ठीक है, थिक स्टिकी सा वाइटिश डिस्चार्ज मिलेगा। Pain in lower back and thigh which is worse while walking, ठीक है। Then lower abdominal pain मिलेगा, जनरल टायर्डनेस मिलेगी, डाइजेस्टिव डिस्टर्बेंसेस लाइक कॉन्स्टिपेशन में मिल सकता है पेशेंट में एंड इंडाइजेशन ऑल्सो, ठीक है। Then irritation and itching in genitals, irritability and lack of alertness due to consciousness of the discharge, ठीक है। इतना ज़्यादा डिस्चार्ज होता, होता है कि उसका मन कहीं नहीं लगता है फीमेल का, okay. Then itching and burning of vulva, foul odour from the discharge, clear. Then headache and lady becoming thin and weak, है ना, बहुत ज़्यादा वीक uh, हो जाएगी वो due to discharge, okay. Then we come to investigations, ठीक है। यदि कोई हमारे पास पेशेंट आती है तो हम क्या क्या उसमें इन्वेस्टिगेशंस करा सकते हैं White discharge के लिए। So saline microscopy to look for clue cells and pseudo hyphae, है ना, जो हमने प्रीवियस लेक्चर में पढ़ा था। Then discharge for gram staining, gram staining करवाएंगे हम, pap smear, urine examination, routine and microscopic. H I V serology भी कराते हैं। हिमेटोलॉजिकल एग्जामिनेशन में H B percentage, T L C, D L C, S R and C B C. So ये सारे इन्वेस्टिगेशंस हम करवा सकते हैं टू रूल आउट कि वेदर इट इज बैक्टीरियल और फंगल इन्फेक्शन या फिर और कोई पैथोलॉजी तो नहीं है। सो ये देखने के लिए दिस इज इम्पॉर्टेंट। अब हम देखते हैं मेन जो कि आता है चिकित्सा, है ना, क्या हम चिकित्सा करेंगे। So see principle of Ayurvedic management क्या है? सबसे पहले तो निदान परिवर्जन, है ना, जो भी हमने निदान पढ़े हैं उन सभी का उसको त्याग करना पड़ेगा, है ना, क्योंकि निदान ही मेन कॉज होता है किसी भी डिसीज का, ठीक है। Then maintaining local hygiene, use of कफ शामक, वात शामक, कषाय एंड स्तंभक औषधि, क्योंकि कफ और वात इसमें मेन दोष इन्वॉल्व होते हैं ना, और क्योंकि बहुत ज़्यादा डिस्चार्ज हो रहा है इसलिए उसको स्तंभक औषधियाँ हमें देनी पड़ेगी, है ना। फिर local application in the form of योनि धावन, योनि पिच्चू, योनि वर्ती, योनि धूपन, ये सारे प्रोसीजर्स भी अपनाने पड़ेंगे। Maintaining mental health through yoga and meditation, clear. अब हम देखते हैं एक्सटर्नल एप्लीकेशन क्या करेंगे। So use drugs as per the patient प्रकृति ना, यहाँ पे बहुत सारी ड्रग्स है, कौन कौन सी यूज करना है दैट डिपेंड्स अपॉन दी प्रकृति ऑफ पेशेंट। फर्स्ट इज योनि प्रक्षालन, उसके लिए देखिए हम पंचवल्कल क्वाथ यूज कर सकते हैं, न्यग्रोध आदि क्वाथ, ठीक है, निम्ब पत्र क्वाथ, लोध्र क्वाथ या त्रिफला क्वाथ विद तक्र एंड गोमूत्र, है ना, ये स्फटिक चूर्ण हो गया है ना, पुष्यानुग चूर्ण हो गया, तो इन सबसे योनि का प्रक्षालन है, योनि को वॉश करने के लिए बोलेंगे।
फिर योनिवर्ती में वर्ती of fine powder of लोद्र, यष्टि मधु एंड मधु, ठीक है, एंड वर्ती of fine powder of triphala, निम्ब, स्फटिक या मधु भी हम यूज कर सकते हैं। फिर पिचू धारण कराएंगे तो पिचू ऑफ धातक आदि तेल, जात्यादि तेल, करंज तेल, न्यग्रोध कषाय, इसमें से किसी की भी हम पिचू दे सकते हैं डिपेंडिंग अपॉन द पेशेंट। फिर आता है योनि धूपन, धूपन ऑफ सरल, गुग्गुल, यव, है ना, विथ घृत एंड धूपन विथ हरिद्रा एंड धारू हरिद्रा। सो ये मेडिसिन हम योनि धूपन के लिए यूज कर सकते हैं। अब इंटरनल एप्लीकेशंस में देखिए, क्वाथ में दाव्यादि क्वाथ, न्यग्रोध आदि कषाय ये दे सकते हैं, ठीक है। प्रद्रांतक लो इसकी बहुत अच्छी मेडिसिन है, नवायस लो दे सकते हैं। चूर्ण में पुष्यानुक चूर्ण is the drug of choice, ठीक है, जो कि हम तंडुलोदक के साथ देते हैं, मतलब राइस वाटर के साथ देते हैं, तो ये बहुत अच्छी होती है। फिर आमल की चूर्ण दे सकते हैं, चोप चीनी चूर्ण, लोध्र चूर्ण, ठीक है। फिर वटी और गुग्गुल में देखिए चंद्रप्रभा वटी है, त्रिफला गुग्गुल है, केशोर गुग्गुल हम दे सकते हैं। आसव अरिष्ट में लक्ष्मणादिरिष्ट, ठीक है, अशोकारिष्ट, पत्रांगासव, लोध्रासव, ये ड्रग ऑफ चॉइस है। घृत में अशोक घृत, कल्याण घृत या सुकुमार घृत, ठीक है। So this all depends upon the patient, patient to patient हम अलग अलग मेडिसिन उसे प्रिस्क्राइब कर सकते हैं, ठीक है। Is all about श्वेत प्रदर। बृहत्रयी में मतलब चरक संहिता, सुश्रुत संहिता, अष्टांग हृदय, अष्टांग संग्रह में कहीं पर भी ये वर्णन नहीं है, लेकिन एक सिम्टम के फॉर्म में ये बहुत सारे योनि व्यापद में दिया गया है, है ना, योनि रोगों में दिया गया है, इसलिए एक इंपॉर्टेंट टॉपिक है एंड फीमेल्स के बहुत ज़्यादा कॉमन समस्या है, इसीलिए हमने श्वेत प्रदर यहाँ पर अच्छे से कंप्लीट किया है। इसकी एक बहुत अच्छी मेडिसिन है पुष्यानुग चूर्ण, जिसके बारे में हम नेक्स्ट क्लास में डिटेल्स में पढ़ने वाले हैं। So I hope you like this topic, you understood this topic. Do share, like and subscribe. Thank you.